उपचुनावों में पार्टी की करारी हार के बाद चेहरे बदलने की कवायद शुरू हो गई है। Rajasthan की बागडोर आगामी चुनावों को देखते हुए मोदी टीम अपने हाथों में ले रही है। संगठन मंत्री चंद्रशेखर इसकी अगुवाई करेंगे। पार्टी के एजेंडा में राणा राजपूत समाज को पार्टी लाइन में लाना प्राथमिकता रखी है। पार्टी हाईकमान तक यह बात पहुंचाई जा चुकी है कि राजपूत समाज के साथ साथ आमजन, कर्मचारी और पार्टी नेता सभी Vasundhara Raje से नाराज हैं और Vasundhara Raje इन्हें स्वीकार्य नहीं है। उपचुनावों की हार से यह साबित भी हो गया है। इन सभी को देखते हुए पार्टी में मंथन भी शुरू हो गया है। जोधपुर सांसद गजेंद्र सिंह शेखावत जो मोदी और संघ के नजदीक हैं, उनकी पब्लिक डीलिंग पार्टी बेहतर मानती है। पार्टी की प्राथमिकता शेखावत को अगले चुनावों के लिए प्रमुख चेहरे के रूप में उतारना है। उनके लिए जैसलमेर जिले की पोकरण सीट को चिन्हित किया गया है। राज्य में शेखावत तो केंद्र में मजबूत प्रतिनिधित्व के लिए सर्वाधिक जनाधार वाले चेहरे के रूप में पूर्व वित्त मंत्री जसवंत सिंह के पुत्र पूर्व सांसद और विधायक मानवेंद्र सिंह को Rajasthan की सुरक्षित सीट से चुनाव लड़ने की रणनीति पे विचार हुआ। पार्टी जसवंत सिंह परिवार के साथ राजपूतों की वापसी के साथ पुराने कार्यकर्ताओं की वापसी चाहती है, इसीलिए मानवेंद्र सिंह को खास तवज्जो दी जाएगी। मानवेंद्र सिंह की हाल ही की बाड़मेर दौरे की मीटिंगों की रिपोर्ट ऊपर तक पहुंची है। पार्टी का मानना है कि मानवेंद्र सिंह की लोकप्रियता आम मतदाताओं में कायम है। उनकी अनुशासनता, ईमानदारी और सादगी मतदाताओं को प्रभावित करती है। बाड़मेर और जैसलमेर में पार्टी नए चेहरों पे मंथन करेगी। वर्तमान विधायकों पे भाजपा भरोसा नहीं कर रही। इसके लिए पार्टी में प्रदेश अध्यक्ष के साथ जिला स्तर पर आमूल चूल परिवर्तन होगा। मुख्यमंत्री चुनावों तक Vasundhara Raje को ही रखा जाएगा, मगर संगठन में पूर्ण बदलाव होगा। अर्जुन मेघवाल, सतीश पूनिया, राजेंद्र राठौड़ के साथ साथ भाजपा के दमदार जाट नेताओं को भी संगठन में प्रमुखता दी जाएगी। घनश्याम तिवाड़ी, किरोड़ीलाल मीणा, ओम बिरला, प्रतापमल सिंघवी सहित पुराने दमदार चेहरों की वापसी के प्रयास भी होंगे। बहरहाल भाजपा बूथ स्तर पर बदलाव के दौर से गुजरेगा। नकारा नेताओं पे गाज गिरनी तय है।